सिंह राशि बारह राशियों में पांचवें नंबर पर आती है। सिंह राशि वालों को अब जो मैं बताने जा रहा हूँ उनमें कोई भी शुभ एवं मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। क्यों? क्योंकि ये अनुकूल ना होकर प्रतिकूल ही रहेंगे सिंह राशि वाले जातकों के लिए। इसे हम सबको सामूहिक रूप से घात चक्र बोलते हैं। सिंह राशि वालों को हिंदू मास ज्येष्ठ अनुकूल नहीं रहेगा। तिथि तीज, अष्टमी, तेरस अनुकूल नहीं रहेगी। शनिवार घात वार होगा। नक्षत्र मूल नक्षत्र घात नक्षत्र होगा। प्रहर पहला प्रहर उनके लिए शुभ नहीं होगा। अगर सिंह राशि वाला जातक पुरुष है तो मकर राशि का चंद्रमा घात चंद्रमा होगा और यदि स्त्री है तो वृश्चिक राशि का चंद्रमा घात चंद्रमा होगा। मुझे उम्मीद है कि सिंह राशि वाले जातक इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ही अपने शुभ एवं मांगलिक कार्य करेंगे। इन जो अभी अभी आपको मैंने घात चक्र बताया है, इन तिथि, वार, महीना, प्रहर, चंद्रमा आदि को टालकर ही आप अपने अच्छे शुभ कार्य करें, आपको सफलता मिलेगी। जय श्री कृष्ण।